Hey guys, welcome back to education भहिया, आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं तुम्हारे class 12 के सबसे पहले chapter को, ये सुनके तुम्हें थोड़ा सा फ़नी लगेगा कि तुम्हारा जो सबसे पहला chapter है, उस chapter कर नाम है the last lesson, हाला कि ये story बिल्कुल भी फ़नी नहीं है, ये story बहुत जादा emotional ह होने वाल है, वैसे इस story के writer है Alphonse Dodet और ये एक French novelist है, और ये कहानी Franco-Persian war के time की है, जिसमें France Persia से हार गया था, और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात तो ये है ना, कि इस war को lead हमारे benchmark चच्चा नहीं किया था, और तुम में से maximum लोग इनका नाम already history में कई बार सु आमिल कर लेता है, basically हडप लेता है, और क्या, वैसे इस story में दो main character है, सबसे पहला जो कि मैं खुद बन के आया हूँ, France, France जो है ना, वो एक student है, और वो इस पूरे story का narrator भी है, दूसरे आते है M. Hamill, जो कि एक French teacher है, और वैसे देखा जाए तो इस story में एक और character है, लेकिन व school निकलने के लिए बहुत जादा लेट हो चुका हूँ, क्योंकि मुझे बहुत जादा डर लग रहा है कि M. Hamill मुझे आज बहुत जादा डाटने वाले है, वैसे M. Hamill हमारे French teacher है, और वो आज बहुत सारे questions पूछने वाले है, based on participants, और मुझे participants का P भी नहीं आता है, और यह थी reason है कि मैं स्कूल निकलने के लिए इतना लेट कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे डाट खाने का कोई सौक नहीं है, और इसलिए मुझे डर भी लग रहा है, वैसे मैं बंक भी कर सकता हूँ, क्योंकि डाट खाने से तो अच्छा ही है ना कि मैं इधर उधर घूम के टाइम प काल रही है, वो भी ट्रीज बैट कर और यहां से कुछी दूर में एक सौमील है, सौमील का मतलब जहां पे लकडिया काटी जाती है, वहां पे बहुत जादा जोड़ से मार्च पास्ट की आवाज आ रही है, क्योंकि वहां पे पर्सियन सोलजर मार्च पास्ट कर रहे हैं, वैसे ये सबी चीज मुझे बहुत जादा टेंप्टिंग लग रही है, लेकिन कहीं न कहीं मुझे इस टेंप्टीशन को दबा कर स्कूल जाना ही पड़ेगा, और इसलिए मैं स्कूल जाने के बारे में सोचता हूँ, और फिर थोड़ी दिर सोचने के बाद स्कूल के रास् तबी वहाँ पे एक टाउन हाल पड़ता है, और टाउन हाल के बगल में एक बुलिटन बोर्ड लगा हूँ था, जहां पर आज बहुत जादा भीड थी, वैसे मैं बता दूँ ये जो फ्रैंको पर्शियन वार है ये पिछले धाई साल से चल रही है, और इन धाई सालों में इस बुलिटन बोर्ड में सिर्फ खराब खराब न्यूजी छपी है, फोर एक्जामपल फ्रांस ने कौन-कौन से बैटल्स हा रहे हैं, और अलसिक और लॉरिन जो है न वो कैसे फ्रांस से चीना जा चुका है, और अब वो पर्शियन के हाथों में, और यही कारणों के वज चाहता तो जाके वहाँ पर देख सकता था, लेक्न मैं स्कूल के लिए बोहँ आचाना लेट हो रहाता था, तब ही मैं देख्टा हूं कि उस बुलिटन बोर्ड के पास में, एक ब्लैक्समिथ घरा था और उस ब्लैक्समिथ के साथ एक ट्रेणी भी था, ट्रेणी मताब जो उसके अंदर काम करता है तो ब्लैक्समित मेरे तरफ देखता है और सर्केस्टिक वे में कहता है अरे फ्रांस तुम इतनी जल्दी क्यों है अराम से आओ खड़े होकर देख लो क्या लिखा हुगा है यहां पे वैसे भी स्कूल स्टार्ट होने में बहुत जादा टाइम है बेस जोगा जाता तब बहुत आटा सुर सराबा ओता था पोगा जाता नौज होता लेकिन आज असा बिल्कुल भी नहीं था नॉर्मली क्या होता था जब मैं स्कूल जाता तो डिस्क आवाज आता था जो टीचर होते हैं वो जब रूलर स्केल से ऐसे करके मारते है डिस पे तो वी सवाली आवाज भी आती थी जो बच्चे उते हैं, जो अपने चाप्टर को पढ़ रहे होते थे जब व आपने क्टा को रिसाइड कर Championship कर रहे होते थे तो उस वक्तunta की रिसाइटा कवाज आती थी लेकिन आज पिल्कुल भी आसा नहीं था आज भी सेंटेवंडे तो नही लेकिन आज तो लिट्रल वाला पिंड्रॉप साइलेंस था, इसलिए फिर मैं जल्दी से अपने क्लास पहुचता हूं, और फिर हुलक कर अंदर देखता हूं, मतलब छांक कर अंदर देखता हूं, तो देखते हूं जितने भी स्टूडेंट्स हैं, सभी अपने डिस्क पे सां और उनी के क्लास में मैं पढ़के भी नहीं आया हूं, और उपर से मैं लेट भी हूं तो बतलब किसी की भी फटी जाएगी प्रो, इसलिए मैं बहुत जादा डर डर के क्लास के अंदर गुचता हूं, लेकिन सर्प्राइजिंग बात तो यह था, कि जो M.H.M.L. थे ना, व का कैप पहना है, और यह सभी चीज देखकर ऐसा लग रहा है कि इंब्रोइड़ेड है, और नॉर्मली जो टीचर्स होते हैं, वो नॉर्मल ओकेजिंग पर आसे ड्रेस नहीं पहनते हैं, हमारे स्कूल में टीचर्स आसे ड्रेस तभी पहनते हैं, जब कोई स्पेशल ओकेज होता है, for example, inspection day हो गया, या फिर price distribution day हो गया, इसलिए एक पल के लिए तो मैं सोच में पढ़ जाता हूं कि आज कौन से special day है, आज कौन से special occasion है, आज मिझे स्कूल में हो रहा सभी चीज काफी ज़्यादा new लग रहा था, काफी ज़्यादा strange भी लग रहा था, काफी ज़्यादा unusual और काफी ज़्यादा strange था, और अगर तुम्हें लग रहा है strange वाली चीजे यहीं पर खतम हो जाती है, तो ऐसा नहीं है, हमारे class के जो last binge होते हैं, वो usually खाली रहते हैं, लेकिन आज उसके ओपर बहुत सारे senior villagers बैटे वे थे, जैसे कि एक old hauser, जो कि retired mayor है और तुमने three cornered hat पहना हुए, three cornered hat तुमने cowboy को दिखा है, वो लोग ऐसा hat पहनते हैं, वैसे मैं तुम्हें दिखा दूगा यहाँ यहीं, कहीं दिखा दूगा तुम्हें बस, फिर एक postmaster भी बैठे वे थे, और बहुत सारे senior villagers और भी बैठे वे थे, वैसे पीछे बैठे वे ज जो हाउजर होते हैं, वो उस बुक को अपने नी पर रखते हैं, और फिर अपने spectacles, मतलब जो चस्मा होता है, उसे उतारते हैं और उस बुक के ऊपर रख देते हैं, फिर M. Hamill जो होते हैं, वो काफी strange tone में कहते हैं, कि अब तुम सभी लोग मेरी बातों को ध्यान से सुनना क्योंकि आज ये तुम सभी का French का the last lesson है, इसके बाद तुम सब को कभी भी French नहीं पढ़ाया जाएगा, क्योंकि Berlin से order आया है कि अब से Alsic और Lauren district में French नहीं पढ़ाया जाएगा, और French को as a subject नहीं रखा जाएगा, अब से तुम सब को language subject में सिफ जर्मन ही पढ़ना इसलिए मैं उमीद करता हूँ कि तुम लोग आज ये इस last lesson को ध्यान से सुनोगे, सायद अब मुझे समझ में आ रहा है कि आखर टाउन हॉल के पास वारे bulletin board में इतनी भीड क्यों लगी थी, क्या सच मुझ अब मुझे French पढ़ना चोड़ना होगा, क्योंकि मुझे अभी गज़क फ्रेंस तो ढंक से बोलना और लिखना भी नहीं आता, कास मैंने French language को अच्छे से पड़ा होता, मैंने जो time waste करा है birds के एक को हंट करने में वो नहीं करा होता, कास मैंने जो time waste करा है सार रिवर के पास खेलने में उस time को मैंने West नहीं किया होता, कास मैंने French language को होता कुछ वक्त पहले तक तो मुझे जो फ्रेंच बुक्स थे ना वो पहुत ज़्यादा हेवी मतलब कि मुझे पहुत ज़्यादा बॉर्डन लगते थे लेकिन अब वही बुक मुझे एक बेस्ट फ्रेंड की तरह लग रहा है जिसे मैं छोड़ना नहीं चाहता वैसे मुझ सायद अब मुझे ये भी समझ में आ रहा है कि एम हैमिल ने इतना अच्छा टरस क्यों पहन रखाए आखिर आज वह स्पेसल ओकेजिन क्या है मुझे इस बात को सोचकर बहुत ज़्यादा बूरा लग रहा है कि अब मैं एम हैमिल से कभी भी नहीं पढ़ पाऊंगा और साय आखरी बार जो एम हैमिल ने पिछले 40 साल से बेसिकल जो एम हैमिल थे ना वो पिछले 40 साल से उस स्कूल में पढ़ा रहे थे तो जो विलेजर्स थे वो चाहते थे कि वो एक आखरी बार उनके पेटफुल सर्विसस को जो उन्होंने 40 साल तक पढ़ाया है उसके लिए वह पे आएं और वो उन्हें एक लास्ट गुडबाय कहना चाहते हैं बेसिकली जो विलेजर्स हैं वो उन्हें सुक्रिया और गुडबाय कहने आएं ये सब कुछ मुझे समझ ही आया होता है कि तभी एम हमिल मुझे बोलते हैं कि फ्रैंस अब तुम्हारी बारी है चलो मुझे पार्टिसिपल्स के रूल्स के बारे में बताओं मैं खड़ा होता हूं और फिर कोसिस करता हूं कि मैं बिलकुल सही बोलूँगा बिलकुल क्लियर बोलूँगा लेकिन जैसे ही मैं बोलना स्टार्ट करता हूं मैं पहला वर्ट बोलता हूं मैं तभी डगमगा जाता हूं क् पूरा लगना चाहिए क्योंकि तुम रोज कहते थे ना कि तुम इन सब चीजों को पढ़कर आओगे इन सब चीजों को जल्दी सीख जाओगे लेकिन देखो अब क्या हुआ है तुम्हें फ्रेंच लैंग्विज अच्छे से बोलना और लिखना भी नहीं आता है और ये ऐलस लोग कहते हो कि तुम लोग फ्रेंच मेंगे हो लेकिन सब ही को अपनी खुद की लैंग्विज नहीं आती पर फ्रेंच इस sabem तुम्हारीकुई नहीं और तुम्हारे पेरिंट्स दोनों कीए कुंहारे पैरेंट्स तुम पेर ध्धान नहीं देते थे कि तुम क्या पढ़ र इस लिशन को अच्छे से पढ़ो और कभी-कभी जब मेरा फ्रिसिंग करने का मूड होता था तब मैं तुम्हें छुट्टी दे दिया करता था तो हां मैं भी ब्लेम करने के लाएगू और फ्रेंच लैंग्विज इस दुनिया की सबसे ब्यूटिफुल लैंग्विज है और ह उनके पास इंसलेब्मेंट की चाबी होती है इसलिए हमें भी अपने लैंग्विज में पकड़ रखना पड़ेगा तभी हमारे पास भी इंसलेब्मेंट की चाबी रहेगी और हम भी इस कैट से अजाद हो पाएंगे क्योंकि जो कंट्री स्लेब बन चुकी है अगर वो कंट्री को कोई भी अजाद नहीं करवा सकता और वो कंट्री हमेशा के लिए अपनी पहचान खो जाएगी और वो कंट्री हमेशा एक दूसरे कंट्री के अंदर गुलाम रह जाएगी इसलिए हमें हमारे लैंग्विज पे हमेशा पकड़ रखना चाहिए ताकि हम एक दिन अजाद हो सके इसके बाद MML एक ग्रामर की बुक लेते हैं और उसमें एक लेशन को खोल कर सब को पढ़ाना स्टार्ट कर देते हैं और ये पहली बार था जब मुझे MML छो कुछ भी पढ़ा रहे थे सब कुछ अच्छे से समझ में आ रहा था इवेन जो MML भी थे ना वो को ना समझ पाए इसलिए MML को खुद जितना भी पता था फ्रेंच लैंगविज के बारे में और उस लेसंस रिलेटेट उन्हें जितना भी पता था वो सभी कुछ डीटेल में सामने वाले स्टुडेंट्स को समझाना जाते थे फिर MML ग्रामर स्रेक्शन कंप्लीट करवान तो आखे आखे पेसे उस इस तरी में रखेंग। जाता है कि ऐसा लग रहा था कि जो भी कॉपीज है ना लाइन से वो कॉपीज नहीं बलकि फ्लाग है और सभी एक बड़े से मोटे से रोड से कनेक्टेड है इसके बाद पूरा क्लास सांत हो जाता है और सभी अपने कॉपी में लिखने लगते है इस मोमेंट पे इतना मतलब कि मॉस्क्यूटों घुश जाता है लेकिन स्ट्रेंज बात तो ये थी कि पूरे क्लास में एक भी बच्चा रियाक्त नहीं करता है इससे पहले क्या होता था ना कि अगर क्लास में कोई भी बग घुश जाता था तो पूरा क्लास पैनिक करने लगता था और इसलिए सभी MML को लेके बहुत जादा अटेंटिव थे इविन हमारे क्लास के ऊपर कुछ कबुतर बैटे वे थे मतला पीजन बैटे वे थे इविन वो तक साउंड नहीं कर रहे थे ऐसा लग रहा था मानो वो लोग भी MML की बातों को ध्यान से सुन रहे फिर मैं सोचता हूँ कि क्या Germans, Pijans लोग को भी बोलेंगे कि वो लोग अपना language change करके German बोलना स्टार्ट कर दे जैसे कि वो लोग हमें force कर रहे हैं कि हम French छोड़ कर उनकी language बोलना स्टार्ट कर दे फिर मैं notice करता हूँ कि जो MML होते हैं वो पूरी क्लास को ध्यान से देख रहे होते हैं ऐसे देख रहे होते हैं मानो वो एक ही बार में पूरी क्लास की फोटो अपने आखों में अपने दिमाग में कैद करना चाहते हो क्योंकि वो पिछले 40 साल से इसी स्कूल में पढ़ा रहे थे and unfortunately अब उन्हें ये स्कूल छोटके जाना पड़ेगा फिर मैं मनी मन सोचता हूँ कि आखिर पिछले 40 साल में क्या क्या बदला है वैसे देखा जाए तो ज़्यादा कुछ नहीं बदला है बस जो मेरे सामने डेस्क और चेयर और टेबल्स रखे वे हैं वो थोड़े पुराने हो गए 40 साल पहले जो मैंने वैलनेट ट्री का प्लांट लगाया था वो अब बहुत जादा बड़ा हो चुका है बेसिकली वो एक ट्री बन चुका है और जो 40 साल पहले मैंने हॉपवाइन का प्लांट लगाया था वो इतना जादा लंबा हो चुका है कि अब वो स्कूल के रूफ, मतलब स्कूल के चट तक आता है तो हाँ, पिछले 40 सालों में इतना जादा कुछ नहीं बदला है राइटिंग स्रिक्षिन के बाद लिसन ओफ हिस्ट्री होता है और इसके बाद होता है फिनॉटिक्स फिनॉटिक्स में सभी बच्चे, सभी स्टूडेंट्स बिल्कुल छोटे बेबीज की तरह सारे अलफाबेट को रिसाइट कर रहे होते हैं जो फ्रेंच अलफाबेट होते हैं उन्हें फिर मुझे सुनाई देता है कि M.H.M.L. की जो बहन है जो सिस्टर है वो पैकिंग करके वहाँ से निकल रही होती है क्योंकि अगले ही दिन उन्हें एल से चोड़ कर जाना था और फिर इसके बाद चर्च का घंटा बचता है और जो क्लास होता है वो खतम हो जाता है फिर मैं देखता हूँ कि जिन सुलजर्स को मैंने सुबह में देखा था मार्च पास्ट करते हुए वो सभी वापस आ रहे होते हैं वो भी ढोल बाजा बजाते हुए कप कपा हट थी और इससे साफ पता चल रहा था कि वो रो रहा है और एक तरफ तो यह देखकर काफी फनी लग रहा था कि वो इतने मैच्योर है इतने ज़्यादा ओल्ड है फिर भी रो रहा है लेकिन एक तरफ मैं भी बिल्कुल ओल्ड हाउजर की तरह ही M.H.M.L. को लेकर बगाएं इमोशनल हो जगाता बस M.H.M.L. को लेकर नहीं इस लाश्ट लेकर इसके बाद मैं कलास से कुछ एहना चाहता था I I I I लेकिन मैं कुछ जैते हुशंtest करता हूं इसलिए मैं मुड़ता हूं बोर्ड की तरफ और अपने हाथ में चौक लेता हूँ और जितना बड़ा हो सकता था जितना बड़ा हो सकता था उतने बड़े लिखने की कोसिस करता हूँ और लिखता हूँ We are love France जिसका मतलब होता है Long live France इसके बाद MML जो होते हैं वो हमारी तरफ turn नहीं होते हैं वो wall कि side ही रहते हैं इसके बाद MML थोड़ा bend होते हैं और अपने gesture से बताते हैं कि अब class खतम हो चुका है और वो अब जा रहे हैं और इस तरह से तुमारे यह जो story है वो खतम होता है देखो अगर तुमें वीडियो पसंद आता है तो यह भाई और आपको तुम लोगे इस वीडियो में तुके लाइक कर दोगे कमेंट सबसे आदा इंपोर्टन है तुम लोग कमेंट ही नहीं करोगे तब पता ही नहीं चलेगा ना वीडियो अच्छी थी पूरी थी नॉर्मल थी आवरेस थी कुछ तुम में वहां कहीं पर प्रॉब्लम लगे कोई पार्च बैस नहीं आ रहा है तुमनों कमेंट कर दिया करो कि इस पार्च कर बलाने अल्चा अब मे